स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे बिगिनर camera KIT के बारे में जो 2020 में आप खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि मेरा Goal क्या है, यहाँ पे करना क्या चाह रहा हूँ। तो आप ये समझिए, यहाँ पे मैं जो भी इक्विपमेंट के बारे में बात कर रहा हूँ, ये 2 लाख के अंदर आपको सब मिल जाना चाहिए, Body और लेंस के साथ। और अगर थोड़ा सा पैसा बच जाए तो उसमें एसडी कार्ड और बैटरी आप खरीद सके, क्योंकि आप गाड़ी खोल रहे हैं। एसडी कार्ड के बारे में लोग ज़्यादा सोचते नहीं, क्योंकि माइक्रो एसडी कार्ड का दाम देखते हैं, लेकिन camera के लिए जैसे कि U H S two S D card लगते हैं, ये बहुत महंगा होता है। तो मतलब उसके लिए भी थोड़ा सा पैसा आपके पास बचना चाहिए। और बैटरी के केस में बैटरी चार्जर भी आपके पास एक तो यू एस बी वाला खरीद लेना चाहिए, क्योंकि आपको मतलब ये समझिए कि कंपनी एक तो देती है जनरली, या ये ऐसा रहता है कि वो Body में चार्ज हो जाए। अगर आपके पास एक एक्स्ट्रा रहता है तो आप मल्टीपल बैटरी अच्छे से इस्तेमाल कर सकेंगे। तो ये सब के लिए भी थोड़ा सा पैसा बचना चाहिए। और यहाँ पे मैं बहुत कंपनी को नहीं कवर करूँगा, क्योंकि मेरा एक मेन Goal है इसका हाई अवेलेबिलिटी और सर्विसेबिलिटी होनी चाहिए, यानी कि ये सब इक्विपमेंट महंगा होता है। अब बहुत कम ही लोग इतना पैसा रखते हैं कि बस ट्राई मारने के लिए खरीद लिया और कुछ नहीं हुआ तो कुछ नहीं। आपको ऐसा हो जो इंडिया में आसानी से मिले, आप किसी दुकान में जाके टेस्ट कर सके कि अच्छा देख लेते हैं, भले एकदम मतलब लॉन्च आज हुआ है तो कल आपको मिल जाए ऐसा ना हो, लेकिन एटलीस्ट ऐसा तो रहे कि 1-2 महीने के अंदर आ जाए दुकान में, आप हाथ में पकड़ के देख सकें। तो इसी कारण से बहुत सारी कंपनी इंडिया में उतने अच्छे से अवेलेबल नहीं है। तो 3 मेजर कंपनी अवेलेबल है जिसकी अवेलेबिलिटी और सर्विसेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। बाकी सब हाँ, मतलब खोजना पड़ेगा कहाँ पे सर्विस सेंटर, आपको खोजना पड़ेगा कहाँ पे उसका आ, मतलब सेल्समैन जो डायरेक्ट एक्चुअल पीस रखते हैं। मंगाने का बहुत लोग कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट रखना शोरूम बहुत कम है। तो और उस सब के बाद एक फाइनल चीज़ आता है जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, गुड और वेराइड लेंस सिलेक्शन होना चाहिए। वेरिड लेंस सिलेक्शन होना चाहिए। इसका मतलब होता है कि आपके पास लेंस के अच्छे ऑप्शंस होने चाहिए और खूब सारे होने चाहिए, क्योंकि हर किसी का ज़रूरत अलग होता है। जैसे जूते की दुकान में इतने सारे जूता क्यों देखते हैं, क्योंकि हर किसी को अलग डिज़ाइन पसंद आता है। वैसे ही लेंस के केस में भी यही होता है कि लेंस अलग अलग काम के लिए अलग तरीके का बनाया जाता है। कोई लेंस प्राइम के लिए बनाया जाता है, कोई प्राइम जूम के लिए बनाया जाता है, कोई लेंस होता है माइक्रो के लिए बनाया जाता है, कोई टेलीफोटो के लिए बनाया जाता है। हज़ारों ऑप्शंस होते हैं। तो इसी कारण से लेंस सिलेक्शन सबसे महत्वपूर्ण है। आपका बाकी सारा चीज़ आप मैनेज कर सकते हैं, अगर लेंस मन लायक नहीं मिल रहा है आप लटक जाएंगे। और इंटरचेंजेबल लेंस camera का मेन कारण वही होता है कि लेंस अपने हिसाब से खरीदो, नहीं तो मोबाइल से ही काम चल जाएगा। तो यहाँ पे समझिए, और जो भी मैं ये camera एफर्ट, मतलब रेफर करूँगा आपको, उसमें तुरंत आपको अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब आप इसको अगर आज खरीदते हैं तो 1-2 साल तक आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये बात ज़रूर समझिए, काफ़ी लोगों को लगा है 2 लाख ज़्यादा हो गया। मैंने जितने भी लोगों का देखा है जो A P S C camera खरीदते हैं, चाहे वो Canon हो Nikon हो, आ, मतलब बहुत सस्ता ना लें तो घूम फिर के वो पहुँच ही जाते हैं 1,50,000 तक। अगर 2 तक आप पुश करते हैं तो एक पूरा KIT मिलता है जो कि आपको फुल फ्रेम में ले आता है। फुल फ्रेम में क्यों आना चाहिए? सबसे ज़्यादा लेंस सिलेक्शन फुल फ्रेम में मिलता है। दूसरा, A P में आपके पास बहुत जल्दी, मतलब Canon, Nikon और Sony दोनों सब लोग फुल फ्रेम बनाते हैं तो फुल फ्रेम में ही अपना जान डालते हैं। और फुल फ्रेम का कुछ कुछ फीचर है जो आप स्पीड बूस्टर से भी नहीं रिकवर कर सकते, जैसे कि डायनामिक रेंज, अगर सेंसर technology सेम है तो हमेशा फुल फ्रेम का बेटर आएगा, और स्पीड बूस्टर जो है पॉइंट नाइन तक रिकवर कर सकता है बेस्ट केस सिनेरियो। और मतलब क्रॉप जनरली होता है 1.6 या 1.5 का, तो समझ लीजिए फुल फ्रेम लंबे समय तक आपको शांति देता है, सबसे ज़्यादा लेंस सिलेक्शन देता है। और डायनेमिक रेंज अगर same company same sensor technology इस्तेमाल कर रही है, डायनेमिक रेंज फिजिक्स के कारण बेटर आएगा। तो ये सबको आप बाईपास नहीं कर सकते। और ये मेरा वीडियो है, आपको ना पसंद आए कोई बात नहीं, मिसाइल दागने की ज़रूरत नहीं है, ठंडे दिमाग से शांति से आपको जो करना है आप कर सकते हैं, पैसा आपका है, आपको जो करना है करें। ये मैं KIT मतलब इसीलिए मैं तीनों कंपनी को कवर कर रहा हूँ ताकि जो लोगों को जो पसंद है वो अपने आराम से खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Nikon का। तो Nikon में यहाँ पे सबसे बेस्ट Camera इस स्टार्टर के लिए, मतलब जो गाड़ी खोलना चाह रहे हैं उनके लिए है Z5। इसका दाम मैं Nikon के साइट से देख के बता रहा हूँ, अभी जिस समय ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम ये 1.4 लैक्स का पड़ रहा है, 1.14 का, तो 1,14,000 समझ के चलिए। तो ये आपको मार्केट में थोड़ा सा हाथ पैर मार के एक लाख दस में मिल सकता है। और इसके साथ जो लेंस लेने को कहूँगा, क्योंकि मैं ये स्टार्टर के ऊपर एम कर रहा हूँ, जो मतलब समझ रहा है कि गाड़ी खोलना चाहते हैं, ऐसा नहीं उनको पता नहीं है कि अच्छा ये लेंस मैं इस्तेमाल करूँगा या मुझे ये काम करना है या मुझे टेली चाहिए या जूम चाहिए या प्राइम चाहिए, नहीं पता है। मतलब समझ रहे हैं, आप गाड़ी खोलें कि वीडियो देख लेने से आप नहीं समझ आएगा, हाथ में लेके जाके फ़ोटो खींचना है तो वो सब के लिए सुपर जूम जनरली बेस्ट रहता है स्टार्टर के लिए। और आ, मान लीजिए आप कल को बेटर लेंस लेते हैं तो भी सुपर जूम यूजलेस नहीं होता है, क्योंकि आप इसे बाद में ट्रैवल लेंस के तौर पर इस्तेमाल कर पाएंगे। तो सबसे बेस्ट है Nikon के केस में इस पर्पज़ के हिसाब से 24 टू 200 मिलीमीटर का लेंस है। ये है एफ फोर से 6.3, कोई बहुत ब्राइट नहीं लेकिन काम चल जाएगा। और इसमें वाइब्रेशन रिडक्शन भी है। और ये इसका दाम करीब 71,000 रुपीज़ है, लेकिन एक्स फैक्टर थोड़ा सा कम है कंपेयर टू, मतलब मैं Sony और Canon का जो बताऊंगा, ये 8.3x है, तो यानी आप 8x तक कर सकते हो। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ये लेंस आप लें, ये बॉडी लें, आप काफ़ी Photography काफ़ी आराम से कर सकते हैं। बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं होगा, लेकिन काफ़ी आराम से काफ़ी बड़े सब्जेक्ट रेंज को आप कवर कर सकते हैं। किसी का हेडशॉट लेना है आप जूम इन करके अच्छे से ले सकते हैं। थोड़ा सा आपको वाइल्ड सीनरी करनी है, अच्छा से वाइड आके आप कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा रहता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा होगा इस तरह के लेंसेज का कि आप जब पूरा मान लीजिए एक साल यूज़ कर लेते हैं, उसके बाद आप लाइट रूम में जाके ये कर सकते हैं कि एम एम के हिसाब से अरेंज करो, फिर आपको दिख जाएगा कि नहीं यार आपका सबसे ज़्यादा एम एम इस्तेमाल हो रहा है वाइड का, तब आप हाई क्वालिटी का वाइड एंगल लेंस ले सकते हैं। या आपको पता चलता है नहीं यार आप हमेशा जूम में ही रहते हो, तो आप ऐसा ले सकते हो सेवेंटी टू थ्री हंड्रेड ले लो या सेवेंटी टू टू हंड्रेड ले लो एफ टू पॉइंट एट के साथ। तो ये समझ रहे एक बहुत अच्छा लेंस रहेगा। और उस लेने के बाद भी आपके पास ऐसा रहेगा, मान लीजिए आप ट्रिप में जा रहे हैं तो वो बड़का एफ टू पॉइंट एट लेंस की जगह पे ये हल्का वाला लेके चलिए, और बजट भी इसका बुरा नहीं है।
तो ये camera का खासियत बताते हैं। इसमें है डुअल कार्ड स्लॉट, यानी कि शादी ब्याह में फ़ोटो अगर आप इसका खींचना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा camera है, क्योंकि ये रिडंडेंसी देता है। कार्ड फेल होने के चक्कर में आपका शूट नहीं लटा है, जो कि काफ़ी लोग के साथ हो चुका है। और कार्ड हमेशा फेल होता है, आज नहीं तो कल होगा। आप बस चाहोगे कि वो आपके camera में ना हो जब वो फेल हो, तो इसी कारण से डुअल रहता है। इसी कारण से सर्वर में डबल डबल हार्ड डिस्क लगाए जाते हैं। हर जगह पे रिडंडेंसी के सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। हाँ, आप कुछ ऐसा है जहाँ पे आप रीशूट कर सकते हैं या टेडर करके शूटिंग कर रहे हैं, यानी मतलब camera एक फिक्स जगह पे है, लैपटॉप से लगा हुआ, वो तो बात अलग है। लेकिन जनरली डुअल कार्ड स्लॉट से इवेंट Photography करने में आपको मन की शांति रहेगी कि ठीक है, जैसे क्रिकेट का कुछ शॉट ले रहे हैं, शॉट नहीं मिस हो जाएगा। 99% चांस में कभी आपका कार्ड नहीं उड़ने वाला, लेकिन वो जो 1% में उड़ेगा दोबारा आपको मतलब फिर क्लाइंट मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो डुअल कार्ड स्लॉट सीरियस के लिए, वेडिंग Photography के लिए, इवेंट Photography के लिए इंपॉर्टेंट होता है। इस कैमरे में इतना कम दाम होने के बावजूद भी आई बस है, फुल फ्रेम आई बस काफ़ी बड़ी बात है। और Nikon का कलर जेन्युइनली अगर आप तीनों को लेते हैं, Sony, Nikon और Canon, तो Nikon का कलर डबल ब्लाइंड टेस्ट में सबसे ज़्यादा बार Nikon ही जीतेगा। Nikon का कलर सबसे अच्छा रहता है। और ये camera को अगर आप समझ आए जनरल, मतलब ये क्या मिल रहा है आपको, एक अच्छा फोटोग्राफिक camera मिला। मतलब ये camera लेके आप ये नहीं कह सकते नहीं यार Photography नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इस कैमरे में का परफॉर्मेंस नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। आराम से हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त तरीके से आप इससे Photography कर सकते हैं और काफ़ी आगे तक खींच सकते हैं। और मान लीजिए आपके पास Nikon का लेंस है या आपको कोई बेच रहा है जो Nikon का पुराना आ, मतलब लेंस मान लीजिए सेल कर रहा है, आराम से अडाप्टर के साथ इसमें लगा सकते हैं। तो ये Photography में आपको काफ़ी खुश रखेगा। डुअल कार्ड स्लॉट होने के चलते ये आपको काफ़ी अच्छा, मतलब आप काफ़ी दूर तक इस कैमरे को इस्तेमाल कर पाएंगे। और आप लेंस तो ऑब्वियसली खरीद सकते हैं, प्रोफेशनल वाला आप आराम से खरीदते जा सकते हैं। तब ये वीडियो कैसा करेगा? वीडियो में ठीक ठाक है, मतलब बहुत अच्छा भी नहीं है, बहुत बुरा भी नहीं है, ठीक ठाक है। क्योंकि इसमें जैसे ही आप फोर के करेंगे ये क्रॉप मार देगा, ए पी एस सी बना देगा आपका। दूसरा थर्टी मिनट का लिमिट है, जो मुझे आज तक समझ में नहीं आ रहा है Nikon क्यों दे रहा है। Canon का समझ सकता हूँ, Canon का सी लाइनअप है, सिनेमा लाइनअप, तो वो सिनेमा लाइनअप को बचाने के लिए लिमिट नहीं हटाते। इनके पास सिनेमा लाइनअप नहीं है तो क्यों लिमिट रखें। और वो जो यूरोपियन यूनियन का लॉ था वो हट चुका है दो साल से, तो पता नहीं। तो मतलब वीडियो में आप ज़्यादा मत एक्सपेक्ट कीजिए, लेकिन काम कर लेगा। जैसे मान लीजिए आपको कुछ करना हुआ कि नहीं, कुछ कर किया जाए, किया जा सकता है। तो ये Nikon का स्टार्टर के लिए काफ़ी अच्छा है। जिनको Nikon पसंद है, Nikon से खुश रहना चाहते हैं और कूदना चाहते हैं Photography, और ऐसा नहीं कूदना चाहते कि लिए फिर उसे अलमारी में रख दिया। बहुत लोग को देखा जो सस्ते camera लेते हैं, तुरंत लगने के बाद तुरंत यही रख देते कि यार मतलब फील नहीं आ रहा है, यार बहुत फजीयत है, बहुत ये है, परफॉर्मेंस नहीं अच्छा लग रहा है। तो इसी कारण से बहुत सस्ते कैमरा से मैं दूर रहने को कहता हूँ। तो ये camera Nikon वालों के लिए काफ़ी अच्छा स्टार्टिंग पॉइंट है। अब बात करते हैं Canon पे। तो Canon में एक धमाका मचा दिया Canon, क्योंकि Canon EOS RP उतारा। RP सिर्फ Body, Canon के साइड पे दाम दिया गया है एटी सिक्स थाउजेंड मान के चलिए। ये बहुत कम है एक फुल फ्रेम camera के लिए 86,000 में देना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि नाइन्टी डी इससे महंगा है, एट्टी डी इससे इसके दाम के आसपास का है। तो समझ लिया आपको फुल फ्रेम मिलेगा। और इसके साथ लेंस Canon अब इसके लिए उतार दिया, मिररलेस के लिए उतार दिया twenty four to two hundred forty.
और इसीलिए मैं सबको मिररलेस कहने अब बोलता हूँ, डीएसएलआर लेने से मना करता हूँ, क्योंकि आप मिररलेस में मिररलेस का लेंस आराम से लगा सकते हैं, लेकिन डीएसएलआर का भी लेंस लगा सकते हैं, उल्टा ऐसा नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए ये लेंस Canon के ई एफ सीरीज़ में है ही नहीं कि आपको twenty four, twenty four to two forty जो मतलब एक स्टार्टर के लिए अच्छा लेंस होता है, मतलब ट्रैवल लेंस होता है, ये है ही नहीं उनके डीएसएलआर लाइनअप में। तो डीएसएलआर में आप लगा भी नहीं सकते। मान लीजिए आप नाइन्टी डी ले लेते हैं और आप सोचते हैं कि ये लेंस हम ले लेते हैं, नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मिररलेस लें, क्योंकि मिररलेस में दोनों लगता है, तो आपका लेंस सिलेक्शन हो जाता है, मतलब अठारह उन्नीस लेंस के जगह पे पचास साठ लेंस खुल जाते हैं। तो ये है, ये है four F four to six point three, exactly वही है Nikon के साइज़ का, लेकिन ये टेन एक्स तक जाता है। तो मतलब जूम के मामले में ये आपको थोड़ा ज़्यादा कंफर्ट देगा। और ये है अराउंड सेवेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ का। तो आप दोनों मिला के दो लाख के अंदर है, आपका पैसा बचेगा। उस पैसे से आप बैटरी चार्जर खरीद सकते हैं, एक्स्ट्रा बैटरी खरीद सकते हैं, एस डी कार्ड खरीद सकते हैं। और इसका फ़ायदा क्या है? इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये बहुत सस्ता है। मतलब कुछ साल पहले, दस बीस साल पहले नहीं, कुछ साल पहले अगर आप किसी को बोलते कि हम एक first hand full frame camera digital जो कि मॉडर्न technology से बनाया गया उसे देंगे अराउंड नब्बे हज़ार के नीचे, लोग बोलते हैं भाई क्या फूक लिया है। तो वही समझिए बहुत सस्ता है, दिमाग लगे। प्लस जिनको वीडियो करना है, व्लॉगिंग करना है, या बहुत सारे ऑड एंगल से Photography करते हैं, उनके लिए टिल्ट फ्लिप आउट स्क्रीन बहुत ज़रूरी होता है। तो ये इस कैमरे में है। और इसका वीडियो ऑटो फोकस Nikon से आपको ज़्यादा संतुष्ट रखेगा, तो ये अच्छा है। तो अब इसको समझते हैं Photography कैमरे के तौर पर कैसा है। ये अच्छा camera है, यानी कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं है, लेकिन आपको खुश रखेगा। और मेन खर्चा होता है Photography में लेंस का, तो इस camera में आप लेंस Camera Body में पैसा बचाइए और अपने हिसाब से लेंस लीजिए। ये लेंस के साथ गाड़ी खोलिए, बाद में आपको पता चलता है नहीं यार मेरा सारा फोटो मतलब समझिए अल्ट्रा वाइड वाले रेंज में, अल्ट्रा वाइड वाला आर रिंग लेंस ले लीजिए, एंजॉय कीजिए। तो ये वीडियो के मामले में हल्का ही है, मतलब Photography में आपको खुश रखेगा, काफ़ी आगे तक आप जा सकते हैं। डुअल कार्ड स्लॉट ना होने के चलते मैं नहीं कहूँगा कि इसे वेडिंग या इवेंट Photography करें जहाँ पे आप रीटेक नहीं कर सकते, लेकिन काफ़ी गाड़ी खोल सकता है। और वीडियो के मामले में ठीक है, फोर के में वही समस्या है कि क्रॉप कर देगा, थर्टी मिनट का लिमिट है, लेकिन as a camera, as a starter kit कि मतलब मैं अभी Photography में घुसना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं खर्च करना चाहता हूँ और सीखना चाहता हूँ, तो ये camera आप ले सकते हैं। और ऐसा नहीं होगा कि लेने के बाद अरे यार ऐसा रहता तो अच्छा होता या वैसा रहता तो अच्छा। ये काफ़ी लंबे समय तक आपको संतुष्ट रख सकता है। और फिर आप जैसे जैसे आपका मन हुआ, जैसे जैसे आपका फ़ोटो का एक्सपीरियंस बढ़ते जाएगा, आपको समझ में आया किस तरह का लेंस में फाइन ट्यून करना है, वो लेंस को आप खरीदते जाइए। तो ये Canon का सिस्टम है, आप दो लाख के अंदर ये सबसे कम दाम में आपको निपटा सकता है, गाड़ी खोला जा सकती है। अब बात करते हैं Sony पे। तो Sony के केस में थोड़ा सा ये मुश्किल था दो लाख के अंदर हटाना, क्योंकि Sony का ए सेवन सी का दाम थोड़ा ज़्यादा है और इंडिया में अभी ये लॉन्च नहीं हुआ। तो अभी Sony के साइट पे जाऊंगा मुझे इसका दाम नहीं दिखाएगा, क्योंकि ये सिर्फ दिखा रहा है कमिंग सून, तो कुछ कुछ महीनों के अंदर हो जाना चाहिए। लेकिन इसका एक्सपेक्टेड प्राइस one lakh thirty thousand के आसपास जा रहा है, ये थोड़ा महंगा है। और मुझे नहीं लगता वो इंडिया में वन लाख थर्टी का उतारेंगे, क्योंकि A seven mark three one lakh thirty thousand से मतलब वन लाख फोर्टी थाउजेंड का, तो गैप थोड़ा ज़्यादा रखेंगे, तो दाम इसका थोड़ा सा आपका दो लाख से ऊपर चला जाएगा। लेकिन आ, इसका लेंस का दाम भी ठीक ठाक ही है, मतलब twenty four to two forty वाला जो है, जो कि यानी कि आपको आराम से मिल जा रहा है टेन एक्स का लेंस। और इसका एपर्चर ब्राइट ज़्यादा है, थ्री पॉइंट फाइव तक उतर जा रहा है, सिक्स पॉइंट थ्री तक, और ये टेन एक्स का है Nikon से बेटर। मतलब Nikon ही बड़ा अजीब है कि मतलब टेन एक्स नहीं दिया पूरा, ये भी उसी दाम का, मतलब Canon जैसा ही परफॉर्मेंस देगा, Canon जैसा ही वो देगा। लेकिन इसका मेन एक समझिए कि अगर आप ये दोनों को कंपेयर करते हैं, मतलब Nikon, Canon और Sony इस दाम पे, तो ये सबसे फास्टेस्ट शूटिंग है। यानी कि अगर आप स्पोर्ट्स Photography करते हैं या बर्ड्स Photography करते हैं तो आपको फ्रेम पर सेकंड ज़्यादा रखना चाहते हैं, फटफट खींचे, क्योंकि कुछ ना कुछ फोकस में आएगा, कुछ ना कुछ परफेक्ट। जो आप कभी भी देखते हैं कि ऐसा बर्ड का फोटो लिया एकदम परफेक्ट है, गारंटी दे सकते हो उसका पैड में पचास साठ भरा पड़ा होगा जो आउट ऑफ फ्रेम है या मतलब कंपोजिशन सही नहीं हुआ, यह बर्ड के साथ हमेशा होता है। खड़ कीजिए, अच्छा एक सीन पे एकदम बम, विंग एकदम अच्छा से खुला हुआ है, एकदम बेमिसाल फोटो है, वो सब के लिए आपको फ्रेम पर सेकंड ज़्यादा होना अच्छा होता है। तो बाकी जितने मैंने दिखाया कि दोनों फाइव के अंदर रो देते हैं, ये दस तक जाता है, तो दस एक्चुअली आपको नहीं देगा, ये आठ तक आराम से देगा, जो कि दोनों से काफ़ी बेटर है। और Sony का एक चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये लोग बैटरी के मामले में Canon जैसा नौटंकी नहीं करते कि हम ई एल सिक्सटीन बनाते हैं, हम ई एल इलेवन बनाते हैं, हम ई एल एटीन बनाते हैं, ई एल फिफ्टीन, सब बैटरी सेवन पॉइंट टू वोल्ट का, सब बैटरी का सेम मिली एम्पायर रेटिंग, बस कस्टमर की ले लेते हैं, अवेलेबिलिटी ख़त्म हो जाता है। मतलब मेरे यहाँ Canon का प्रॉपर शोरूम है, उनके पास भी बैटरी नहीं था। अरे सर Canon जब देखो तब बैटरी बदलते रहता है। ये Sony नहीं कर रहा है। Sony का अभी आप आराम से ये camera ले सकते हैं और इसमें जेड वन थाउजेंड वाली बैटरी लगती है, वो बैटरी आप आराम से आगे तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप इससे ले लिए गाड़ी, सीख गए, आपका ये होता है कि नहीं यार मैं वीडियो में ही जाना चाहता हूँ, तो आप ए सेवन एस थ्री ले सकते हो, जो काफ़ी बेस्ट वीडियो Camera है, उसमें भी यही बैटरी लगता है। तो आप समझते हैं जैसे ही लेंगे आपके पास दो बैटरी हो जाएगा। फिर आप मान लीजिए आप Photography में चले जाते हैं कि आर सीरीज ले लेते हैं, उसमें भी यही बैटरी लगता है, बड़ा सा बम बम बैटरी लगता है। तो बैटरी लाइफ के मामले में ये आपको काफ़ी अच्छा ऑप्शन दे रहा है। तो पहले आपका ये समझिए आपको फ्रेम रेट ज़्यादा है जो कि जेन्युइनली ज़्यादा है, मतलब डबल कह के चलिए Canon और Nikon से है, और बैटरी बहुत बड़ा, मतलब अंतर पता चल जाएगा उनके सब केस में आपको दो से या तीन बैटरी लेना पड़ेगा, इसमें दो बैटरी में काम चलाया जा सकता है। और लेंस सिलेक्शन, Sony का सब दाम को लोग झेल लेते हैं क्योंकि लेंस सिलेक्शन बहुत अच्छा है। यानी कि Sony ने अपने ई, ये जो आप ई माउंट देख रहे हैं, ई माउंट का प्रोटोकॉल को खोल दिया और ये प्रोटोकॉल दे दिया सिग्मा को और टैमरॉन को, भैया आप अपना लेंस बनाओ, हम आपको इमेज स्टेबलाइजेशन का कोड नहीं देंगे, लेकिन आप आराम से ऑटो फोकस कर सकते हैं। तो इसीलिए आप अभी अगर देखेंगे सिग्मा में मुझे आर एफ का कोई लेंस मिले, नहीं मिलने वाला, टैमरॉन में देखें नहीं मिलने वाला, क्योंकि अभी तक वो क्रैक नहीं हुआ है, क्रैक होने में थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे कि मतलब स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब डी एस एल आर आया था तो तुरंत नहीं आ गया था, मैनुअल लेंसेस आ जाते हैं तुरंत, लेकिन ऑटो फोकस देने में टाइम लगता है। तो Sony के बेस्ट केस में यही सबसे बड़ा उसका सेलिंग पॉइंट है कि आप आज खरीदें, आज आपके पास हज़ारों लेंस के ऑप्शन है, आराम से अलग अलग दाम पे, मतलब सबसे कम है। जैसे कि ठीक है यार मेरे को गाड़ी खोलना है, मेरे पास लाखों नहीं है, और आज के टाइम में लेंस का इंजीनियरिंग डिज़ाइन इतना अच्छा हो गया है कि अब वो फ़र्क नहीं कि बहुत महंगा लो तो ही कुछ अच्छा आएगा। अब अच्छे से बहुत महंगे के बीच का जो गैप है वो बहुत नैरो हो गया है। ऐसा नहीं कि महंगे वाले में कुछ अच्छा नहीं आता, लेकिन उतना अच्छा नहीं आता। जैसे मान लीजिए एक लाख में आपको सेवेंटी टू टू हंड्रेड मिल रहा है एफ टू पॉइंट एट, और दो लाख में जो सेवेंटी टू टू हंड्रेड मिल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। मतलब आप आराम से क्लाइंट को बेच सकते हैं हंसी खुशी, और वो अच्छे से खरीद सकता है जब तक आपका स्किल सेट अच्छा है। तो वो फ़ायदा होने के चलते आराम से, भले आपको लगेगा Sony का camera ज़्यादा महंगा है, लेंस में आप आराम से पैसा बचा सकते हैं और अच्छी क्वालिटी का लेंस के साथ। तो Photography के मामले में ये camera कैसा है? अच्छा है। मैं इसे इवेंट नहीं कहूँगा, जो कि Canon RP को भी नहीं कहूँगा, क्योंकि सिंगल कार्ड स्लॉट है। और अगर आपको Photography ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं कहूँगा कि ये ऑलमोस्ट उतना दाम खा, खा जा रहा है जितना ए सेवन मार्क थ्री है। तो मार्क थ्री ही ले लीजिए, तब आप इवेंट Photography कर पाएंगे। लेकिन इसमें आपको फ्लिप आउट स्क्रीन मिल जाता है और ये बहुत अच्छा, ये मतलब गुड फोटोग्राफिक Camera है और गुड वीडियो Camera है। Best A seven S three है, लेकिन ये गुड है, यानी कि इसमें क्रॉप नहीं होता। ये इकलौता है इस सीरीज़ में जो आपको आराम से फोर के फुल फ्रेम के साथ देगा, यानी आपका एम एम चेंज नहीं होगा। और इसमें लिमिट नहीं है। ये यूरो मतलब लेटेस्ट मॉडल है, यूरोपियन का रूल हट गया था तो इन्होंने थर्टी मिनट का लिमिट नहीं है। जैसे मान लीजिए अभी बहुत लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, वीडियो बनाना चाहते हैं, प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं, उन सबको यही दिक्कत आएगा कि तीस मिनट में रुक क्यों जा रहा है, तो वो सब का समस्या आपको इसमें नहीं होगा। तो ये तीन जो सिस्टम मैंने आपको बताया, Canon R P, Nikon Z five और Sony A seven C, ये स्टार्टर के लिए काफ़ी अच्छा है। और ये लेंस सब में अवेलेबल हो गया है, जो ट्वेंटी फोर टू टू फोर्टी या ट्वेंटी फोर टू टू हंड्रेड जैसे Nikon के केस में है, ये एक स्टार्टिंग के लिए बहुत अच्छा है और आराम से आपका स्किल को डेवलप करने देगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और ऐसा नहीं होगा कि लेने के तुरंत बाद अरे यार फुल फ्रेम ले लेते तो अच्छा होता, या ये ले लेते अरे इसमें लो लाइट परफॉर्मेंस नहीं है। आपको किसी भी Camera में, ये तीनों में किसी में भी दिक्कत नहीं होने वाली और आपको आराम से ग्रो करने का स्कोप मिलेगा। आप आराम से ऐसा कर सकते हैं कि एक ही दो साल बाद आप नया Camera Body ले लीजिए, लेकिन आपका लेंस बर्बाद नहीं होगा। आप आराम से कर सकते हैं, खूब सारा लेंस ही लेते जाइए, आप Body से संतुष्ट हैं लेंस ही लेते जाइए, लेंस में आपको ऑप्शन मिलेगा। इसीलिए ये तीनों को मैं आपके सामने लाना चाह रहा था कि अब कोई मुझसे पूछेगा स्टार्टिंग Camera कौन सा लेना चाहूँ, तो ये तीनों में से आपको जो पसंद है ले लीजिए, आपको तीनों खुशी रखेगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन, मतलब कौन सा बिगिनर Camera KIT लेना चाहिए ट्वेंटी ट्वेंटी में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चले वो कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कॉमेंट लिखें, मैं हर कमेंट जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।